यदि आप भी हमारे पास कोचिंग करना चाहते हैं और शुरू से इंग्लिश पढ़ना और स्पेलिंग लिखना सीखना चाहते हैं बिल्कुल आसानी से तो आप हमारे इस नंबर पे मैसेज कीजिएगा या फिर आप कॉल भी कर सकते हैं। और सारी डिटेल हम आपको देंगे और हमारी गारंटी होगी आपको इंग्लिश पढ़ना लिखना सिखाना। जल्दी करें।
लास्ट में आ, हमें ई की मात्रा के लिए हमेशा वाई लिखते हैं। कभी भी अगर लास्ट में ई की मात्रा होती है तो हम क्या लिखते हैं? वाई लिखते हैं। लेकिन कभी कभी आपने देखा होगा लास्ट में वाई की जगह आई लिखा होता है। तो हम लोग सोचते हैं कि यहाँ पर आई क्यों आया? तो देखिए, कहीं भी लास्ट में अगर वाई होता है और उसमें हम कोई भी वर्ड मीनिंग जोड़ते हैं, जैसे फुल हो गया, नेस हो गया, ई आर हो गया या एस हो गया, कुछ भी, या फिर ई डी या एल वाई ली हो गया, जैसे कि ब्यूटीफुल हो गया, और अगर मैं आपको बताऊँ जैसे कि और भी है, लेजीनेस हो गया, और आपका हैप्पीली हो गया, ठीक है। तो इसमें एक चीज़ याद रखिएगा, कभी भी अगर फुल जोड़ रहा है तो फुल का एक एल हट जाएगा, यहाँ पर यहाँ पर देख रहे हैं ना, और अगर खाली फुल लिख रहे हैं तो यू डबल एल आएगा। और अगर ये किसी, अब ऐसा क्यों होता है ये भी मैं आपको समझा दूं कि यहाँ पर तो डबल एल लिखा जा रहा है, खाली फुल लिखा जा रहा है तो, और अगर हम किसी और के साथ लिख रहे हैं इसे तो इसमें क्या हो रहा है, इसको हम क्या पढ़ रहे हैं, खाली एफ यू एल, क्योंकि मैंने आपको बताया कभी भी अगर तीसरे नंबर पे एल होता है तो हम डबल एल लिखते हैं, लेकिन अब जब लास्ट में ये आ गया तो ये तीसरे नंबर पे नहीं हुआ, अब ये इसके साथ जुड़ गया है तो इसलिए इसको खाली एक एल लिखा जा रहा है। तो कहीं पर भी लास्ट में वाई हो और हम जैसे कि किसी भी वर्ड मीनिंग के साथ जोड़ रहे हैं तो हम वाई का आई कर देंगे, ठीक है। आप इसे लिख लीजिए। फिर इसमें क्या है, एक चीज में आपने यहाँ पर देखा ये प्लस है, कभी आप इसे टी समझे, यहाँ पर प्लस लिख देती हूँ। कभी भी अगर आप मतलब वाई लास्ट में हो और आप किसी और वर्ड मीनिंग से जोड़ रहे हैं तो अगर लास्ट में वाई से पहले, जैसे कि मैंने पहले बताया था कि जहाँ पर क्या था, लास्ट में वाई से पहले वोवल्स है, क्या है, वोवल्स है, यानी कि मात्रा है, तो आपको वाई को क्या करना है, अगर वाई से पहले वोवल्स होता है तो आपको वाई को वाई लिखना होता है, जब आपको आई नहीं करना होता। और जैसे कि मैंने हैप्पी बोला था तो हैप्पी में क्या था, वोवल्स नहीं था, यहाँ पर पी था, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ए है वाई से पहले, तो अगर मात्रा होगी तो आपको वाई का वाई लिखना है और मात्रा नहीं होगी तो आपको वाई को हटा के आई लिखना होगा किसी के साथ अगर आप जोड़ रहे हैं तो। ये थोड़े से रूल्स होते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है हमें फर्स्ट फॉर्म सेकंड फॉर्म लिखनी होती है, ई आर लगाना होता है, तो हमें ये चीज़ें नहीं पता होती, तो इसीलिए लिखना भी हमें समझ में नहीं आता है कि कैसे लिखना है। कभी भी अगर आई एन जी जोड़ते हैं तो वाई को आई में नहीं चेंज करते हैं, हमेशा वाई का वाई लिखते हैं। कभी भी हम फुल को किसी में भी जोड़ते हैं तो हम क्या करते हैं, एक एल हटा देते हैं। अगर खाली फुल लिखना है तो एफ यू डबल एल लिखते हैं, लेकिन अगर कभी भी हम किसी से जोड़ रहे हैं तो हमें उस टाइम हमें एक ही एल लिखना है, जैसे केयरफुल, यूजफुल और आपका जॉयफुल और भी बहुत सारे हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आपको कैसे।
तो आप इसे लिख लीजिए। समझाई थी कि ई आई और आई ई दोनों को ही ई की मात्रा पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? दोनों को ही ई की मात्रा पढ़ते हैं। लेकिन कंफ्यूजन ये होता है कि जब दोनों को ही ई की मात्रा पढ़ते हैं तो इन्हें लिखते कब हैं और क्या हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी मात्रा कहाँ पर लिखनी है? तो देखिए, अगर सी के बाद ई की मात्रा आएगी, जैसे बड़ी ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा के लिए हम क्या लिखते हैं? ई लिख देते हैं और आई लिख देते हैं। लेकिन अगर बड़ी ई की मात्रा आ रही है तो आपको ई आई लिखना होगा सी। लेकिन सी के अलावा और कहीं भी बड़ी ई की मात्रा आएगी तो आपको एक मिनट मैं यहाँ लिख देती हूँ, जैसे यहाँ पर भी बड़ी ई की मात्रा है तो कहीं पर भी अगर बड़ी ई की मात्रा आएगी सी के अलावा तो आपको आई ई लिखना है और सी के बाद आएगी तो ई आई लिखना है। ठीक है, जैसे फील्ड हो गया और भी बहुत सारे मैं यहाँ लिखवा देती हूँ। इसके बाद ये तो मैंने आपको दो समझाए हैं, बाकी और मैं लिखवा आपको समझ में आए। ठीक है, दिया है, बाद में वर्ड मीनिंग लिखवाऊंगी नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। सी के बाद अगर कभी भी ई की मात्रा आए तो आपको ई आई लिखना है, और सी नहीं है, जैसे सा की आवाज़ नहीं है, बाकी कहीं पर भी अगर ई की आवाज़ आ रही है, बड़ी ई की मात्रा जो थोड़ा तेज होती है, उसके लिए आपको सभी जगह आई ई लिखना है। और अगर सी लिखा जा रहा है तो उसमें ई आई लिखना है। ठीक है, तो आप इसे लिख लीजिए। ये सिंपल तरीका है जिससे आपको कौन सा हमें कहाँ पर लिखना है। अगर कहीं पर भी आपको आई जा रहा है, जैसे कि मिनिमाइज हो गया, और भी बहुत सारी वर्ड मीनिंग है, जैसे क्रिटिस क्रिटिसाइज हो गया, और भी हैं। आ, तो यहाँ पर अगर आपको आइज लिखना है तो आपको दोनों में से कौन सा सही है, ये वाला सही है या फिर ये वाला सही है। हम लोग कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा सही है। तो यहाँ पर देखिए ये बहुत ही सिंपल है, आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना है, ना ही इसे याद करना है। तो कहीं पर भी आइज आएगा तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं और इस तरीके से भी लिख सकते हैं। दोनों में से किसी भी तरीके से लिखेंगे दोनों ही तरीके सही माने जाएंगे। अगर आप I S E लिखते हैं वो भी सही है, क्योंकि आपको पता ही है आई को आई पढ़ने के लिए हमें क्या करना होता है, आई के बाद एक बार छोड़ के ई लिखना होता है। तो इसको हम आई पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ गया, लेकिन एस को भी जा पढ़ते हैं, जेड को भी। तो कहीं पर भी आई की आवाज़ आ रही है लास्ट में तो आपको क्या लिखना है, I S लिख दीजिए या फिर I Z E लिख दीजिए, दोनों ही सही होंगे, कोई सा भी लिखेंगे तो। इसे आप लिख लीजिए ताकि आपको आगे प्रॉब्लम ना हो। तो आपको क्या लिखना है, ई एफ वाई लिखना है। क्या लिखना है, ई एफ वाई लिखना है। I F Y आपको नहीं लिखना है, क्योंकि I F Y कहाँ लिखा जाता है, सिर्फ तीन वर्ड मीनिंग में, जो गिनी चुनी सिर्फ तीन ही ऐसी वर्ड मीनिंग है जहाँ पर आप, आपको अफाई के लिए क्या लिखना होता है, आई एफ़ वाई लिखना है, लेकिन कहीं पर भी फाई की आवाज़ आ रही है, जैसे फाई तो वहाँ पर आपको क्या करना होगा? ई एफ़ वाई लिखना होगा। कहीं पर भी फाई की आवाज़ आए किसी भी वर्ड मीनिंग में तो क्या लिखना है? ई एफ़ वाई लिखना है। वैसे अगर आपको याद भी नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि लास्ट में तो वाई लिखते हैं ई की मात्रा के लिए। तो आपको अगर ई लिख रहे हैं और ई को आई करना है तो वाई लिख दीजिए, ठीक है? ये चीज़ याद रखिएगा। पर भी अगर हमें आई को आई पढ़ना है तो हमें आई के बाद एक बार छोड़ के ई लिखना होता है, लेकिन लास्ट में ई नहीं लिख सकते। अब लास्ट में ई क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि अगर हमें आई को आई लिखना है तो हमें लास्ट में वाई लिखना होगा, क्योंकि अगर हम लास्ट में ई लिख देंगे तो वो ई जो है वो साइलेंट होता है। मैंने बोला था किसी भी वर्ड मीनिंग में अगर लास्ट में ई आता है तो वो साइलेंट होता है, उसे नहीं पढ़ा जाता। इसलिए अगर आपको आई लिखना है तो आप वाई ही लिखना होगा, आप ई नहीं लिख सकते। जैसे आपने क्या लिखा, ई के आई आई के बाद एक बार छोड़ के क्या लिख दिया, फिर से ई लिख दिया, लेकिन आई को तो हम ई पढ़ देंगे और इस वाले ई को हम साइलेंट कर देंगे। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, कहीं पर भी आई वाई की आवाज़ आएगी तब तो आपको ई एफ़ वाई लिखना है, लेकिन कहीं भी लास्ट में आई को आई करने के लिए वाई लिखना होता है। कभी भी ई मत लिखिएगा अगर आपको आई लिखना है और वो लास्ट में है तो, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। ओके, थोड़ा सा आपको लिखना है सी वाई, ठीक है। अगर आप एस वाई लिखेंगे तो वो गलत माना जाएगा। हाँ, सिर्फ ऐसी वर्ड मीनिंग है, पाँच छः वर्ड मीनिंग है जिसमें लिख देते हैं, लेकिन वो पाँच छः वर्ड मीनिंग आपको इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ज़्यादा, जितने मान लीजिए पाँच वर्ड मीनिंग को छोड़ के बाकी सभी में आपको क्या करना है, लास्ट में सी के लिए सी वाई लिखना है, क्योंकि लास्ट में ई के लिए हम वाई लिखते हैं ई की मात्रा के लिए, तो सा के लिए हमें सी लिखना है। जैसे कि मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बता देती हूँ, जैसे मान लीजिए कोई भी एग्जाम्पल एक नहीं कितने सारे जिसमें सी आता है, प्राइवेसी हो गया, और भी है जैसे कि, और मैं आप मुझे बताऊँ तो बहुत सारे हैं जिसमें सी की, एक काम कीजिएगा आज का आपका।